अधिपुरुष की हेड़ेक एंडिस्पॉंड मैंड के बाद फाइनली हमें कुछ अच्छा देखने को मिलने वाला है तो लीजिए आखिरकार आ ही गई वो अपडेट जिसका सबको बहुत बेसबरी से इंतिजार था जी हाँ ये पहली इंडियन एनिमेशन वेब सीरीज है जो इंडिया की सबसे बड़ी वेब सीरीज बन चुकी है डिजनी प्लस होर स्टार की ओर से जिसका पहला सीजन 2021 में लिज किया गया था जिसको ओडियन्स की ओर से भरपूर प्यार मिला और इस सीरीज के हर एपिसोड को बहुत पसंद किया गया बच्चों से लेके बड़ों तको ये सीरीज बहुत पसंद आई जी हम मैं बात कर रहा हूँ लेजन्ड ओफ हनुमान के सीजन 3 की तो अभी डिजनी प्लस होर सार की ओर से ओफिशिल एनॉंस कर दी गई है ये सीरीज जिसे अभी जल्दी ही रिलीज किया जाने वाला है जो अल्मोस्ट बनके रेडी हो चुपी है जिसका अभी बस फाइनल टाच अप हो रहा है जो अभी हमें अगस्ट मांथ के शुरू में ही देखने को मिलने वाली है जी है मैंने सही बोला The Legend of Hanuman का सीजन 3 हमें अगस्ट मांथ के शुरू में देखने को मिलने वाला है अभी तक इसकी रिलीस्ट एट अनाउस तो नहीं हुई है बट जो भी मीडिया हुसे से अपडेट मिल रही है उसके हिसाब से यह सीरीज हमें अगस्ट मांथ के शुरू में ही देखने को मिलेगी हो सकता है कि थोड़ी सी आके पीछे हो जाए लेकिन अगस्ट मांथ के फर्स्ट वीके आसपास ही होने वाली है जिसके भी सीरीज के सीजन 1 और 2 के जैसे ही 10 के उपर एपिसोड होने वाले हैं जिन सभी एपिसोड को एक साथ ही लिस्ट किया जाएगा या फिर एक एक करके लिस्ट किया जाएगा उसके लिए तो हमें इस सीरीज के ट्रेलर आने तक का बेट करना पड़ेगा लेकिन जो भी हो अच्छी ख़बर तो आई हमारे लिए कि ये सीरीज फाइनली अभी हमें देखने को मिलने वाली है तो ये थी आज की अपडेट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई एंटर्टेन्मेंट की नई लिस्ट के साथ तक तक और नीचे वाले छोटू से लाइक वाले बटन को दबाते रहिए और लॉकड़ॉन इंटर्टेन्मे को सब्सक्राइब कीजिए और अपना और अपनों का ख्यार रखिए बुरी सोच वाले लोगों से दूर रहिए टाटा बाई बाई